Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, सभी को पता है कि जो आपका बिहार पुलिस Fireman का एग्जाम डेट घोषित हो चुका है, छठा महीना में छः तारीख को आपको एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी ये जो सिलेबस में बदलाव भी किया गया है, सिलेबस में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो मैट्रिक स्तर का होगा। तो देखिए, मैं आप लोग को जो सिलेबस, नया सिलेबस दिया है फ्रेंड्स, उसी के हिसाब से मैं आप लोग को पढ़ाऊँगा और सिलेबस के अनुसार से सभी चैप्टर मैं आप लोग को एग्जाम तक कंप्लीट करा दूंगा। आपके पास समय बहुत ज़्यादा नहीं है फ्रेंड्स, फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि एग्जाम के पहले तक पूरा सिलेबस कवर हो जाए और बीच-बीच में आपको प्रैक्टिस शीट भी प्रोवाइड कराता रहूँगा। और साढ़े आठ बजे लाइव क्लास आता हूँ फ्रेंड्स, तो साढ़े आठ बजे लाइव क्लास में आप लोग जरूर जुड़िएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा शॉर्टकट में सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस के अनुसार ही चैप्टर बाय मैं आप लोग को क्वेश्चन प्रोवाइड कराता हूँ। जैसे आपका हिंदी का है फ्रेंड्स, ठीक है, तो हिंदी का देखिए आपका टोटल इसमें कितना सत्रह टॉपिक टोटल पढ़ना है, जिसमें से देख लीजिए आपका है, आपका ध्वनि है, शब्द है, संज्ञा है, लिंग यानी व्याकरण के साथ साथ साहित्य से भी प्रश्न आपको पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये सत्रह टॉपिक है, तो ये सभी टॉपिक को मैं क्लियर करवा दूंगा। अंग्रेजी में टोटल आपका देखिए नौ टॉपिक है। मैथ में टोटल कितना आपका है फ्रेंड्स, तो आपका सात आठ आठ इकाई, नौ इकाई है, नौ दस इकाई है फ्रेंड्स मैथ में। उसी तरह से सामाजिक अध्ययन में देख लिया यहाँ पर, तो इतिहास में है, तो देखिए सबका चैप्टर बाय चैप्टर दिया हुआ है। तो इसी चैप्टर हिसाब से ही मैं आपको क्वेश्चन टाइप करके प्रोवाइड कराऊंगा। तो आज का वीडियो में फ्रेंड्स हम साइंस से शुरू किए हैं, तो साइंस के आज देखेंगे। ये देखिए आपका टेंथ लेवल का ही सिलेबस है, जैसे कि आप अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम दसवां के इतिहास में पढ़ना है, फ्रांस की क्रांति भी पढ़ना है, रूस की क्रांति भी पढ़ना है, प्रथम विश्व युद्ध भी पढ़ना है, राष्ट्र संघ भी पढ़ना है, द्वितीय विश्व युद्ध भी पढ़ना है और आपका संयुक्त राष्ट्र संघ भी पढ़ना है। तो इसी हिसाब से फ्रेंड्स टॉपिक वाइज मैं आपको आज से वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। ये देखिए भूगोल का सिलेबस है फ्रेंड्स, ठीक है, ये सभी सिलेबस दिया हुआ है। नागरिक शास्त्र का सिलेबस दिया हुआ है। उसके बाद में ये तो आपका सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान का, तो आज हम लोग शुरू कर रहे हैं फ्रेंड्स, इसमें आपको भौतिक विज्ञान से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए भौतिक विज्ञान में टोटल कितना चैप्टर पढ़ना है आपको, कितना टॉपिक पढ़ना है फ्रेंड्स, तो देख लिया यहाँ पर टोटल है जो आपका छः टॉपिक पढ़ना है। इसमें आज पहला टॉपिक क्लियर हम लोग करेंगे। इससे संबंधित पचास महत्वपूर्ण प्रश्न को मैं आप प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्रेंड्स। तो वीडियो क्लास तक बने रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और इसका फ्रेंड्स PDF नहीं, इसका है जो सभी को मैं अपने वेबसाइट पे डाल देता हूँ फ्रेंड्स, जहाँ पर आप जब मन चाहे फ्री ऑफ कॉस्ट जाके वहाँ प्रैक्टिस कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम आप लोग को पता ही होगा, GK mastermind dot com है। उसका लिंक भी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर काम चालू है फ्रेंड्स। तो उसी पे जो भी मैं टॉपिक यहाँ वीडियो अपलोड करूँगा उसका सभी वेबसाइट पर लोड कर दूंगा, वहाँ पर आप जब जी करेगा फ्रेंड्स जा करके टॉपिक वाइज वहाँ पर पढ़ लीजिएगा। तो आज देखिए आपका गति, बल एवं ऊर्जा। गति, बल एवं ऊर्जा में क्या क्या पढ़ना आपको, तो गति के विभिन्न प्रकार, चाल, वेग एवं त्वरण, न्यूटन के गति के नियम, गुरुत्वाकर्षण बल एवं पृथ्वी गुरुत्वीय बल। उसके बाद में आपका है ऊर्जा के विभिन्न प्रकार, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत और घर्षण। तो ये टॉपिक क्लियर किया हूँ फ्रेंड्स, ये सभी टॉपिक से टोटल 50 महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं, उसको इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। उसी तरह से टोटल इसमें छह टॉपिक ही पढ़ना है, तो सभी का मैं टॉपिक वाइज क्लियर करवा दूंगा। उसके बाद रसायन विज्ञान का भी टॉपिक वाइज क्लियर करवा दूंगा। इसमें भी टोटल आपका रसायन विज्ञान में आपका टोटल सात आठ नौ नौ टॉपिक पढ़ना है। फिर इसी तरह से जीव विज्ञान में देखिए सब टॉपिक दिया हुआ है, तो जिस तरह से सिलेबस में दिया है फ्रेंड्स उसी उसी चैप्टर से महत्वपूर्ण चैप्टर छांट कर करके मैं आप लोग को प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं पचास महत्वपूर्ण प्रश्न। और ये चैप्टर आपका है फ्रेंड्स, पहला ही चैप्टर है फिजिक्स का, जो पहला चैप्टर है उसी से सब प्रश्न को लिया गया है, जिसमें आपका हो जाएगा गति, बल एवं ऊर्जा से। ठीक है, हाँ फ्रेंड्स, तो आज का पहला सवाल आप लोग के सामने है। इसमें टोटल टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस देखेंगे साइंस में, फिजिक्स से फ्रेंड्स। सिलेबस के अनुसार से ही हम सभी क्वेश्चन सेट किया हुआ है, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। आज का पहला सवाल आपका देखिए क्या है कि प्रक्षेप्य गति, जिसे क्या कहते हैं, परवलयाकार भी कहते हैं, तो प्रक्षेप गति दीर्घतम परास प्राप्त करने के लिए लंबी कूद वाले खिलाड़ी को किस कोण पर कूदना होगा? तो पहला नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, कितना, पैंतालीस डिग्री। ठीक है, चलिए सवाल नंबर दो को देखिए। सवाल नंबर दो आपका है कि किसी कण द्वारा एक पूर्ण दोलन पूर्ण करने में लगा समय क्या कहलाता है? किसी कण के द्वारा एक पूर्ण दोलन पूर्ण करने में लगा समय क्या कहलाता है? दो का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा, आवर्तकाल कहलाएगा। ठीक है, क्या कहा जाएगा, आवर्तकाल। ऑप्शन नंबर बी दो का करेक्ट आंसर होगा। आप लोग गेस करते चलिएगा फ्रेंड्स, पचास में से कितना सही कर पाते हैं हमें कमेंट करके भी बताइएगा। तीसरा नंबर सवाल है, यदि कोई वस्तु गमन करते हुए प्रारंभिक बिंदु पर पहुंच जाता है तो अंतिम विस्थापन क्या होगा? कोई भी वस्तु है और गमन करते हुए जहां से शुरू किया था वहां पर पहुंच जाता है तो इसका अंतिम विस्थापन क्या होगा? तो जहां से शुरू किया था वहां पहुंच जाएगा फिर तो विस्थापन क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर तीन का correct answer option number C होगा। सवाल नंबर चार को देखिए। सवाल नंबर चार है, गेंद पकड़ते समय एक क्रिकेट खिलाड़ी निम्नलिखित में से किस को कम करने के लिए अपना हाथ पीछे करता है? इसका जो करेक्ट आंसर होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, गेस करिए राइट आंसर क्या होगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा, आवेग को कम करने के लिए। ठीक है, आवेग बराबर फार्मूला क्या होता है ये भी याद रखिएगा, आवेग बराबर होता है बल गुना समय। तो जब है जो कोई भी क्रिकेट खिलाड़ी गेंद को कैच करता है, ठीक है, तो किसको कम करने के लिए अपना हाथ पीछे करता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा आवेग का। चलिए सवाल नंबर पाँच को देखते हैं। सवाल नंबर पाँच आपका है, घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है, मेज के कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कोई घूर्णन करते हुए मेज पर अचानक सडनली कोई लड़का आकर के बैठ जाता है तो जो मेज का कोणीय वेग है वो क्या होगा, कम होगा, बढ़ जाएगा, उतना ही रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा, क्या होगा? पाँच का correct answer option number A होगा, कम हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, Correct answer option number A होगा, पाँच का कम हो जाएगा। सवाल नंबर छः को देखिए, प्रक्षेप्य पथ में कण का वेग होगा। प्रक्षेप्य पथ में कण का वेग क्या होगा? छह का correct answer option number C होगा, एक क्षण के लिए त्वर त्वरण लंबवत होगा। प्रक्षेप पथ में कण का वेग एक क्षण के लिए क्या होता है? त्वरण लंबवत होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा छह का। सवाल नंबर सात को देखिए, पेचकस किसका उदाहरण है? पूछा जाता है, ठीक है, पेचकस है जो किसका उदाहरण है? तो सात का राइट आंसर बल आघूर्ण का उदाहरण है। पेचकस है जो किसका उदाहरण है? तो बल आघूर्ण का उदाहरण है। सवाल नंबर आठ को देखिए, सवाल नंबर आठ है, उत्तोलक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। उत्तोलक है जो किस सिद्धांत पे कार्य करता है? तो आठ का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बल आघूर्ण सिद्धांत पे कार्य करता है उत्तोलक। अगला सवाल को देखिए, नौ नंबर सवाल, बल का गुणनफल है, एफ बराबर क्या होता है फ्रेंड्स? तो बल का होता है एम इंटू क्या होता है, ए होता है ना, यानी कि द्रव्यमान गुना त्वरण। नौ का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, द्रव्यमान तथा त्वरण। बल का गुणनफल होता है द्रव्यमान और त्वरण का होता है, ठीक है, बल है जो द्रव्यमान तथा त्वरण का गुणनफल होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर दस को देखिए, सवाल नंबर दस आपका है फ्रेंड्स, नौ नंबर दस नंबर सवाल, एक कलर नहीं हो पाया, बोल्ड नहीं हो पाया है क्वेश्चन। तराजू या कैंची किस प्रकार का उत्तोलक है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, ये इस टाइप का सवाल पूछा जाता है। तराजू या कैंची किस प्रकार का उत्तोलक है? प्रथम श्रेणी का, द्वितीय श्रेणी का, तृतीय श्रेणी का, इनमें से कोई नहीं। गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। सवाल नंबर दस का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रथम श्रेणी के उत्तोलक है, ठीक है। इससे संबंधित देखिए, ये सभी को याद कर ले फ्रेंड्स, इससे एक प्रश्न अवश्य पूछा जाएगा, सभी सिलेबस के अनुसार से है कि प्रथम वर्ग के उत्तोलक में कौन कौन आता है। तो कैंची आता है, पिलास यहाँ पर होगा फ्रेंड्स, ठीक है, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक, कैंची हो गया, पिलास हो गया, साइकिल का ब्रेक हो गया, हैंडपंप हो गया, कील उखाड़ने की मशीन, ये सभी है जो प्रथम वर्ग के उत्तोलक के अंतर्गत आते हैं। द्वितीय वर्ग के उत्तोलक के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? तो यहाँ सरसी, देखिए यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है, सरसी हो गया, नींबू निचोड़ने की मशीन हो गया, ठीक है, एक पहिए की कूड़ा ढोने की गाड़ी है, ये सभी है जो नींबू निचोड़ने की मशीन और एक पहिए की कूड़ा ढोने की गाड़ी जो द्वितीय उत्तोलक के अंतर्गत आता है। तृतीय में फ्रेंड्स आपका चिमटा हो गया, किसान का हल हो गया, मनुष्य का हाथ हो गया, ये सभी तृतीय उत्तोलक, तृतीय वर्ग के उत्तोलक के अंतर्गत आता है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, सवाल यहाँ क्या था आपका, तराजू या कैंची किस प्रकार के उत्तोलक है, तो ये सभी प्रथम श्रेणी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। देखिए प्रथम श्रेणी में आपका कैंची दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अगला सवाल को लेते हैं, ग्यारह नंबर सवाल को लेते हैं। न्यूटन के गति के प्रथम नियम से किस राशि की परिभाषा मिलती है? तो देखिए न्यूटन के जो प्रथम गति का नियम है उससे बल का परिभाषा मिलता है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी ग्यारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर बारह को देखिए, सवाल नंबर बारह है, क्वेश्चन टाइप करने में काफ़ी मेहनत लगती है फ्रेंड्स, इसलिए वीडियो को कम से कम लाइक जरूर करिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। बारह नंबर सवाल आपका है, किसने कहा एक पिंड विरामावस्था में तब तक रहेगा जब तक कि बाहरी बल पिंड पर कार्य नहीं करता है? ये किसने कहा था? ऐसा ही बात है फ्रेंड्स कि कोई भी पिंड है जो विरामावस्था में तब तक रहेगा जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्य नहीं करता है। यह कथन किसका है? बारह का right answer option number D होगा, न्यूटन साहब ने ऐसा कहा था। सवाल नंबर तेरह को देखिए, सवाल नंबर तेरह आपका है, न्यूटन के गति का कौन सा नियम जड़त्व की व्याख्या करता है? ठीक है, किस न्यूटन के कौन से गति नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर न्यूटन के प्रथम गति नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। सवाल नंबर चौदह को देखिए, एक वस्तु के जड़त्व की प्रत्यक्ष निर्भर करता है किस पे? प्रत्यक्ष किस पे निर्भर करता है? तो चौदह नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर होगा द्रव्यमान पर निर्भर करता है। एक वस्तु के जड़त्व की प्रत्यक्षता निर्भर किस पे करता है? तो द्रव्यमान पर निर्भर करता है। ठीक है, चौदह का right answer option number A हो जाएगा। सवाल नंबर पंद्रह को देखिए, इंपॉर्टेंट है, गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? पंद्रह का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर गेस करें क्या हो जाएगा? गाड़ी द्वारा घोड़े पर आरोपित बल, घोड़े द्वारा गाड़ी पर आरोपित बल, घोड़े द्वारा अपने पैरों से पृथ्वी पर आरोपित बल, या पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैरों पर आरोपित बल। करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैरों पर आरोपित बल से। गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? तो ऑप्शन नंबर डी तेरह पंद्रह का right answer option number D होगा। सवाल नंबर सोलह को देखिए, सोलह नंबर सवाल है, चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी। कोई बस या गाड़ी चल रही है उसमें अगर जो कोई व्यक्ति बैठा है तो उसमें कौन सा ऊर्जा होगी? तो दोनों होगा, गतिज एवं स्थितिज ऊर्जा दोनों। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा सोलह का। सवाल नंबर सत्रह को देखिए, सवाल नंबर सत्रह आपका है कि शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का क्या होता है? सत्रह का राइट आंसर सी होगा, समान त्वरण होता है। शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाला वस्तु का त्वरण क्या होता है? समान त्वरण होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर अठारह को देखें कि एम द्रव्यमान की एक पिंड भी वेग से एक दीवार से टकराता है और उसी चाल से वापस आता है, पिंड के संवेग में परिवर्तन क्या होगा? तो इसका जो पिंड का संवेग हो जाएगा टू एम बी हो जाएगा। ठीक है, टू एम बी यानी ऑप्शन नंबर ए अठारह का राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टू एम बी हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर उन्नीस को देखते हैं। ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है कि स्प्रिंग को अपनी सामान्य लंबाई पर वापस लौटने के लिए लगने वाले बल को क्या कहते हैं? स्प्रिंग को देखिए खींचिए उसको फिर छोड़ दीजिएगा तो वापस अपनी आ जाता है जहाँ पे था वहाँ पे। तो कौन सा बल इसमें कार्य करता है? उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर प्रत्यानयन बल काम करता है। ठीक है, स्प्रिंग को अपनी सामान्य लंबाई पर वापस लौटने के लिए लगने वाले बल को क्या कहते हैं? प्रत्यानयन बल कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी उन्नीस का राइट आंसर होगा। सवाल नंबर बीस को देखिए, वॉशिंग मशीन की कार्य प्रणाली निम्नलिखित सिद्धांत पर आधारित है, किस पे है? इस ये सवाल को दो तरह से पूछा जाता है। चलिए बीस का पहले सही आंसर गेस करें। बीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अपकेंद्रण हो जाएगा, ठीक है। पूछा जाता है वॉशिंग मशीन का कार्य प्रणाली जो में कौन सा बल कार्य करता है, तो अपकेंद्रीय बल काम करता है, ठीक है। अपकेंद्रीय या इसमें इस तरह से दिया ऑप्शन में अपकेंद्रण, तो ही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और मौत का कुआं में फ्रेंड्स उसमें अभिकेंद्र बल काम करता है, ठीक है। उसमें याद रखिएगा अभिकेंद्र, अभिकेंद्रीय बल उसमें काम करता है, जबकि इसमें है जो आपका अपकेंद्रण काम करता है वॉशिंग मशीन में। अगला सवाल को लेते हैं, बीस नंबर सवाल हो गया फ्रेंड्स। इक्कीस नंबर सवाल देखिए, कह रहा है कि यदि किसी कण का रैखिक संवेग दुगना कर दिया जाए, किसी कण का रैखिक संवेग दुगना कर दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी, तो चौगुनी हो जाएगी। सिंपल सा है, बहुत बार ये रिपीट हुआ है सवाल। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगा, चौगुनी हो जाएगी। बाईस नंबर सवाल को देखें कि यदि किसी पिंड की गति दूनी कर दी जाए तो पिंड की परिणामी ऊर्जा एवं प्रारंभिक गति ऊर्जा का अनुपात होगा। ये सवाल हूबहू याद कर लिया फ्रेंड्स, इसी टाइप का ये पूछा जाता है कि किसी भी पिंड की अगर गति को दूना कर जाए, दुगना कर दिया जाए तो पिंड की जो परिणामी ऊर्जा होगा और प्रारंभिक ऊर्जा दोनों का अनुपात क्या होगा, तो चार अनुपात एक हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से भी इस सवाल को घुमा के पूछा जाता है। बाईस का right answer option number C होगा, कितना हो जाएगा, फोर अनुपात वन हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर तेईस को देखते हैं। रॉकेट खाली स्थान के सिद्धांत पे कार्य करता है, तो रॉकेट है जो आपका किस पे कार्य करता है, गेस करें राइट आंसर, तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे, ऑप्शन नंबर डी तेईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल को देखिए, न्यूटन के किस गति नियम से बल का सूत्र प्राप्त होता है, बल का व्यंजक या बल का फॉर्मूला कहें तो न्यूटन के प्रथम गति नियम से आपका बल की परिभाषा मिलता है, लेकिन पूछा जा रहा है सूत्र के बारे में formula, right answer option number B होगा, द्वितीय से, ठीक है। न्यूटन के द्वितीय गति नियम से बल का सूत्र या व्यंजक प्राप्त होता है। चौबीस का right answer option number B हो जाएगा। पच्चीस नंबर सवाल को देखें, पच्चीस नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स कि पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी राशि प्राप्त होगी, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, द्रव्यमान प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर छब्बीस को, और देखिए सभी ये सब प्रश्न है जो फ्रेंड्स मैं अपने वेबसाइट पे डाल दूंगा, तो वहाँ पर आप लिंक भी इसका इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ पर जा कर करके कभी भी फ्री ऑफ कॉस्ट उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो जो भी मैं बढ़ाऊंगा फ्रेंड्स सभी वेबसाइट पे डाल दूंगा, तो यहाँ भी पढ़ लीजिएगा एक दो बार, वहाँ पर जाके भी रिवीजन कर लीजिएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। पीडीएफ से अच्छा आप लोग का फ्रेंड्स वेबसाइट पर जाकर के पढ़िएगा तो अच्छा रहेगा, वहाँ पर सब सभी दिन वहाँ पर मौजूद रहेगा पीडीएफ, तो इधर से उधर से भी होता है, लेकिन यह वेबसाइट पर रहेगा फ्रेंड्स तो एकदम फिक्स रहेगा, वहाँ पर जा करके आप आराम से जब भी चाहें टॉपिक वाइज रिवीजन कर लीजिएगा। छब्बीस का देखें, रॉकेट किस सिद्धांत पे कार्य करता है, रॉकेट कौन सिद्धांत पर, तो ये न्यूटन का कौन सा गति नियम होगा फ्रेंड्स, तो तृतीय हो जाएगा ना। छब्बीस का correct answer option number C हो जाएगा, न्यूटन की तृतीय नियम पे।
चलिए सवाल नंबर सत्ताईस को देखिए कि चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए बैठे हुए यहाँ पर व्यक्ति हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर बैठे हुए व्यक्ति आगे की दिशा में झुक जाते हैं, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, व्यक्ति आगे की दिशा में झुकते हैं किस गति नियम के कारण? सत्ताईस का right answer option number Newton के प्रथम गति नियम के कारण, सत्ताईस का ए हो जाएगा राइट आंसर। अट्ठाईस नंबर सवाल को देखिए, घड़ी की पेंडुलम गति की किस गति का उदाहरण है? घड़ी की पेंडुलम गति है जो किस गति का उदाहरण है? घड़ी में जो पेंडुलम गति होती है वो कौन सा गति के उदाहरण है? अट्ठाईस नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, आवर्त गति के उदाहरण। याद रखिएगा घड़ी का जो पेंडुलम गति है वो आवर्त गति के उदाहरण है। उनतीस नंबर सवाल को देखिए, किस गति के कारण पृथ्वी पर मौसम परिवर्तन होता है? दो तरह से सवाल पूछा जाता है कि पृथ्वी पर जो दिन रात होता है वो किसके कारण होता है, तो वो हो जाएगा आपका घूर्णन गति के कारण। लेकिन यहाँ सवाल पूछा जा रहा है किस गति के कारण पृथ्वी पर मौसम परिवर्तन होता है, तो पृथ्वी की परिक्रमण, यानी ऑप्शन नंबर बी, ये पृथ्वी का परिक्रमण होता है फ्रेंड्स, सूर्य के जो चारों ओर पृथ्वी घूमते हैं उसको परिक्रमण गति कहा गया। और जो पृथ्वी अपने धुरी पर घूरते हैं, जो चौबीस घंटा में एक चक्कर लगा लेती है, वो हो गया घूर्णन गति। तो उससे दिन रात होता है, लेकिन मौसम परिवर्तन पृथ्वी के परिक्रमण गति से होता है। उनतीस का बी हो गया राइट आंसर। सवाल नंबर तीस को देखिए, विस्थापन की प्रकृति होती है कैसी होती है? धनात्मक होती है, ऋणात्मक होती है, या शून्य होती है, या उपयुक्त तीनों होती है? तो ध्यान रखिए फ्रेंड्स, जो विस्थापन का प्रकृति होती है वो धनात्मक भी होती है, ऋणात्मक भी हो सकती है और शून्य भी हो सकती है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इस टाइप का सवाल देखिए पूछा जाता है। चलिए अगला सवाल को देखिए, बिल्कुल सिलेबस के अनुसार है फ्रेंड्स। सब देखिए सिलेबस से बाहर अगर पूछता है तो मैंने कुछ कर सकता हूँ, लेकिन सिलेबस के अनुसार से मैं सारा चीज़ आप लोगों को क्लियर करवा दूंगा। इकतीस नंबर सवाल को देखिए, गाड़ी में शॉकर, गाड़ी में जो शॉकर होता है का प्रयोग होता है, फर्श की अपेक्षा बालू एवं गद्दे पर कूदना आसान होता है, ये सब किसके कारण से होता है? इसका जो राइट आंसर होगा आवेग के कारण। जो आपका देखिए फ्रेंड्स जो क्रिकेट वाला था, कोई भी जो खिलाड़ी है जो गेंद को कैच करते समय अपने हाथ को पीछे की ओर खींचता है तो उसमें कौन काम करता है? आवेग ही काम करता है। तो इस टाइप से भी सवाल पूछा जाता है, गाड़ी में गा, गाड़ी में सॉकर का प्रयोग या तो फर्श की अपेक्षा बालू एवं गद्दे पर कूदना आसान होता है, ये सब किसके कारण? तो ये आवेग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा इकतीस का। चलिए सवाल नंबर बत्तीस को देखिए, पृथ्वी के केंद्र पर किसी वस्तु का भार होता है, पृथ्वी का केंद्र पर पूछा जा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, सभी मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ। केंद्र पर अगर जो पूछे तो शून्य हो जाता है, पृथ्वी के जो सेंटर है, केंद्र है, वहाँ पर किसी वस्तु का भार क्या हो जाता है? शून्य हो जाता है, याद रखिएगा। अब सवाल इस तरह से भी आता है फ्रेंड्स कि पृथ्वी के केंद्र पर तो शून्य हो जाता है, लेकिन पृथ्वी के ध्रुव पर किसी वस्तु का भार क्या होता है? तो महत्तम होता है, जबकि विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है। ये भी सवाल पूछा जाता है कि पृथ्वी कोई भी वस्तु का भार है जो अधिकतम या महत्तम कहाँ होगा, तो ध्रुव पर अधिक होगा, और न्यूनतम कहाँ होता है? विषुवत रेखा पर होता है। और केंद्र पर क्या होता है फ्रेंड्स? तो शून्य हो जाता है, यानी कि केंद्र पर शून्य हो जाएगा। तो इसका कॉन्सेप्ट भी आप लोग क्लियर रखिएगा। तैंतीस नंबर सवाल को देखिए, यदि कोई पिंड ऊपर की ओर गति करता है तो जी यानी गुरुत्वीय त्वरण, स्मॉल जी यानी गुरुत्वीय त्वरण का मान होगी। देखिए फ्रेंड्स, कोई भी जो पिंड है ऊपर की ओर जब भी गति करेगा, ठीक है, तो गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या हो जाएगा, ऋणात्मक होगा। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। ऊपर की ओर करेगा तो क्या हो जाएगा, ऋणात्मक होगा। चलिए सवाल नंबर चौंतीस को देखिए। सवाल नंबर चौंतीस है कि पृथ्वी के घूर्णन गति बढ़ने से जी का मान पर क्या प्रभाव पड़ता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ बढ़ा दी जाए तो गुरुत्वीय त्वरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा, चौंतीस का तो ये घट जाता है, ठीक है। पृथ्वी के घूर्णन गति बढ़ाने से बढ़ने से जी का मान यानी गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है, घटता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए कि चंद्रमा का गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण की अपेक्षा कितना होता है, तो इसका तो सभी को पता होना चाहिए, एक बटा कितना होता है, छः होता है ना, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर छत्तीस को देखिए, यदि लिफ्ट एक समान वेग से, ध्यान से देखिएगा, यदि लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर की ओर जा रही जा रहा है तो बैठे व्यक्ति का भार क्या रहेगा। जब एक समान से लिफ्ट ऊपर जाती है फ्रेंड्स तो क्या होगा उसके भार में, तो छत्तीस नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर से अपरिवर्तित रहेगा, ठीक है। और पूछा जाता है फ्रेंड्स कि जब लिफ्ट की डोरी टूट जाए एकाएक सडनली और नीचे की ओर गिरेगा तो उसमें शून्य हो जाता है, लेकिन इस टाइप से सवाल रहे कि एक समान वेग से जब ऊपर जाएगा तो अपरिवर्तित रहेगा भार, ठीक है। सवाल नंबर सैंतीस को देखिए, पृथ्वी पर किसी वस्तु का पलायन वेग का मान कितना होता है, यानी पृथ्वी पर किसी वस्तु का पलायन वेग कितना होता है, तो ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है, ऑप्शन नंबर बी। अगर इतना वेग से कोई भी वस्तु को ऊपर उछाल दिया जाए फ्रेंड्स तो वो वापस पृथ्वी पे नहीं आएगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो पृथ्वी पर जो पलायन वेग का मान कितना होता है, ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। सैंतीस का जो correct answer option number B हो जाएगा। सवाल नंबर अड़तीस को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है। देखिए सदिश राशि और अदिश राशि का कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा फ्रेंड्स, पूछा जाता है बार बार। जैसे मैं आपका अड़तीस का राइट आंसर क्या होगा, तो चाल तो अदिश राशि है, दूरी भी अदिश है और समय भी अदिश राशि है, यानी ऑप्शन नंबर डी विस्थापन हो गया, विस्थापन हो गया, बल हो गया, संवेग हो गया, आपका वेग हो गया, ये सभी है जो सदिश राशि का उदाहरण है। और आपका फ्रेंड्स ये चाल, दूरी, समय से जो आपका अदिश राशि का उदाहरण, तो इसका कॉन्सेप्ट आप लोग क्लियर रखिएगा, एक सवाल इससे हो सकता है पूछा जाए। चलिए सवाल नंबर उनचालीस को देखिए कि ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि, यानी ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत क्या कहता है, ऊर्जा संरक्षण के आशय क्या है बताएं। तो देखिए इस ऊर्जा संरक्षण का आशय यही है फ्रेंड्स कि ऊर्जा को न तो हम लोग क्या क्रिएट कर सकते हैं, न तो सृजन कर सकते हैं और न ही उसका विनाश कर सकते हैं। उसको एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं, लेकिन उसका न तो हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, यानी न तो सृजन कर सकते हैं और न ही विनाश करते हैं। यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, उनचालीस का right answer option number D हो जाएगा। चालीस नंबर सवाल को देखिए, कह रहा है मानव शरीर का भार होता है, मानव शरीर का भार कहाँ क्या होता है, कथन देख ले। ध्रुव पर अधिकतम होता है, पृथ्वी की सतह पर सब जगह एक समान होता है, विषुवत रेखा पर अधिकतम होता है, मैदानी भाग की अपेक्षा पर्वत पर अधिक होता है। तो देखिए अभी मैंने बताया कि मानव शरीर का भार या कोई भी वस्तु का भार है जो ध्रुवों पर क्या होता है, अधिकतम होता है और विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है और सेंटर पर पृथ्वी का जो केंद्र है वहाँ पर शून्य होता है। तो इसका कॉन्सेप्ट भी आप लोग क्लियर रखें। तो चालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, मानव शरीर का भार ध्रुवों पर अधिकतम होता है, option number A correct answer होगा। चलिए सवाल नंबर इकतालीस को देखिए कि लोलक की कला अवधि निर्भर करती है। ये भी सवाल बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है और सभी जो सिलेबस के अनुसार है फ्रेंड्स, इसलिए सबको जरूर देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा और बाद में आपको वेबसाइट पर जाके भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। कल तक ये पोस्ट मैं वेबसाइट पर डाल दूंगा और जो भी पढ़ाऊंगा उस पर डालता रहूँगा। इकतालीस नंबर सवाल का फ्रेंड्स, लोलक की कला अवधि निर्भर करती है किस पे? तो इकतालीस का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। जो लोलक होता है उसका जो कला अवधि निर्भर करता है वो किसकी, उसकी लंबाई पर निर्भर करता है। इकतालीस का right answer option number B होगा। चलिए सवाल नंबर बयालीस को देखिए, लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाती है। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, सुस्त हो जाती है, तो कारण क्या है, राइट आंसर गेस करें। लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाती है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, बयालीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। ठीक है, लोलक की घड़ियां गर्मी में सुस्त हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। तो लोलक घड़ियां गर्मी में सुस्त होता है और शीत ऋतु में क्या होता है, तेज हो जाती है। इसका अपोजिट होगा फ्रेंड्स, वो भी सवाल उससे घुमा कर पूछा जा सकता है। बयालीस का right answer option number C हो गया। चलिए सवाल नंबर तैंतालीस को देखिए, टेनिस की गेंद मैदान के अपेक्षा पहाड़ी पर अधिक उछलती है। देखिए जो टेनिस का गेंद है मैदान में उछालिएगा और पहाड़ पर, तो पहाड़ पर ज़्यादा उछल उछलता है, तो कारण क्या है? तो तैंतालीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पर्वतों पर पृथ्वी का गुरुत्व त्वरण कम हो जाता है। ठीक है, गुरुत्वीय त्वरण का मान पर्वत पर कम हो जाता है, यही कारण है कि ये अधिक उछलता है। तैंतालीस का right answer option number C हो जाएगा। सवाल नंबर चौवालीस को देखिए, ये इंपॉर्टेंट सवाल है कि किसी सरल लोलक की लंबाई, ठीक है, किसी सरल लोलक लंबाई कितना चार प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो उसका आवर्त काल क्या होगा? तो जब इसकी लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ाइएगा तो इसका जो आपका आवर्त काल है वो कितना दो प्रतिशत बढ़ेगा। ध्यान रखिएगा, चौवालीस का correct answer option number B हो जाएगा। जब लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ाएंगे तो उसका जो आवर्त काल है जो कितना दो प्रतिशत बढ़ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। भारहीनता की अवस्था में, ठीक है, एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार हो जाएगा, मतलब भारहीनता की अवस्था में मोमबत्ती के ज्वाला पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो क्या होगा, वही रहेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा मोमबत्ती के ज्वाला पर। ऑप्शन नंबर डी पैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। छियालीस नंबर सवाल को देखिए, दूध से क्रीम निकालने पर क्या होता है? तो दूध से जब क्रीम निकालिएगा, इसमें दो तरह से सवाल बनता है, इसमें कौन सा बल काम करता है? तो अपकेंद्रीय बल काम करता है, ठीक है, अप, ठीक है, अपकेंद्रीय बल काम करता है।
और जब दूध से क्रीम निकाल लेते हैं तो इसका जो डेंसिटी होता है क्या होता है, बढ़ जाता है, यानी कि घनत्व है जो बढ़ जाता है। आयतन क्या होता है फ्रेंड्स, इसका जो दूध का जो आयतन रहेगा वो कम हो जाएगा और घनत्व है क्या बढ़ जाएगा। तो यही सवाल आपको पूछा है कि दूध से क्रीम निकालने पर क्या होगा, तो इसका जो आयतन है जो दूध का, सॉरी दूध का घनत्व है जो क्या होगा, बढ़ जाएगा। और कौन सा बल काम करता है फ्रेंड्स, तो आपका अपकेंद्रीय बल। चलिए सवाल नंबर सैंतालीस को देखिए। हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर सैंतालीस देखिए, सवाल नंबर सैंतालीस है, बर्नौली का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके संरक्षण का प्रकथन है। बहुत बार पहले भी बता चुका हूँ फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका जवाब आप हमें कमेंट करके बताइएगा। बर्नौली का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके संरक्षण का प्रकथन है, द्रव्यमान संरक्षण का, ऊर्जा संरक्षण का, रैखिक संवेग संरक्षण का या दाब संरक्षण का। इसका जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, हमें आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। बर्नौली का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके संरक्षण का प्रकथन है, तो सैंतालीस नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, हमें कमेंट करके आप लोग बताइएगा। अड़तालीस नंबर सवाल को देखें, कह रहा है निम्न में से गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत कौन है इसमें, तो देखिए ध्यान से याद रखिएगा फ्रेंड्स, गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत को ही क्या कहते हैं, नवीकरणीय, ठीक है, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत भी इसे कहा जाता है। तो देखिए कोयला, पेट्रोलियम, डीजल, ये सभी है जो आपका गैर परंपरागत नहीं, परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत या तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत दोनों एक ही हुआ, इसके अंतर्गत पवन ऊर्जा हो गया, ज्वारीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ये सब आता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसका कॉन्सेप्ट आप लोग जरूर क्लियर रखिए, इससे एक सवाल पूछा जाता है। तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत को नवीकरणीय कहते हैं और परंपरागत ऊर्जा स्रोत को क्या कहते हैं, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कहते हैं। तो इसका कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। उनचास नंबर सवाल को देखिए, उनचास नंबर सवाल है, क्रिकेट की गेंद को किस कोण से, ठीक है, किस एंगल से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम दूरी तक जा सके। पहले भी बहुत बार बता चुके हैं। इसका करेक्ट आंसर उनचास का राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हुआ। सैंतीस से पैंतालीस डिग्री का कोण से अगर जो कोई बल्लेबाज गेंद को हिट करता है, मारता है, तो अधिकतम दूरी तक जाएगा। उनचास का right answer option number B हो जाएगा। इस वीडियो का लास्ट सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स कि उड़ान से पहले हवाई जहाज दौड़ मार्ग पर दौड़ाया जाता है, ठीक है, क्यों ऐसा किया जाता है? ऑप्शन ए में कार्यकारी वायुदाब घटाने के लिए, बी में कार्यकारी वायुदाब बढ़ाने के लिए, सी में वायुयान द्वारा भूमि के मध्य घर्षण बल को कम करने के लिए, या डी में वायु दाब द्वारा भूमि के मध्य घर्षण बल को अधिक करने के लिए। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उड़ान से पहले हवाई जहाज को दौड़ मार्ग पर दौड़ाया जाता है कार्यकारी वायुदाब बढ़ाने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरह से फ्रेंड्स जो भी फायरमैन का जो टॉपिक में दिया हुआ है साइंस का और सामान्य अध्ययन का टॉपिक बाय मैं आप लोग को वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, साथ साथ में बीच में प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड कराता रहूँगा फ्रेंड्स। और साढ़े आठ बजे लाइव क्लास में आप लोग जरूर जुड़िएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा फ्रेंड्स, दोस्तों में शेयर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलता है, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।